टीम इंडिया का एक पूर्व क्रिकेटर राजनीति की पिच पर चौके छक्के लगाने के लिए मैदान में उतर चुका है। इस क्रिकेटर का करियर क्रिकेट की राजनीति की वजह से ही खत्म हो गया था। इसके बाद ये प्लेयर इतना टूट गया कि उसने संन्यास का ऐलान कर दिया। हद तो तब हुई कि जब कोई भी साथ देने के लिए सामने नहीं आया। आखिर में इस क्रिकेटर को इंटरनेशनल क्रिकेट से अलविदा कहना पड़ा, लेकिन वो आईपीएल में सक्रिय रहा। एक दो नहीं, पाँच बार आईपीएल ट्रॉफी जीता। पिछले साल वो चेन्नई को ट्रॉफी दिलाने के बाद पूरी तरह से क्रिकेट से वो अपने आप को अलग कर लिया। अब वो राजनीति की पारी खेलने के लिए तैयार है। आंध्र प्रदेश के वाईएसआर कांग्रेस पार्टी से अपनी राजनीति का आगाज कर चुका है। गुरुवार को इस क्रिकेटर ने जगन मोहन रेड्डी के सामने पार्टी का दामन थामा है। माना जा रहा है कि वो पार्टी के टिकट पर लोकसभा चुनाव भी लड़ सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये क्रिकेटर कौन है। आईपीएल 2023 में चेन्नई सुपर किंग की जीत के साथ एक सैंतीस साल के प्लेयर अंबाती रायडू ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लिया था। अंबाती ही रोहित शर्मा के बाद मात्र ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने पाँच बार आईपीएल ट्रॉफी जीती है। मुंबई की शुरुआती तीन ट्रॉफी जीतने में अंबाती का अहम योगदान रहा। हालाँकि वो क्रिकेट में हमेशा से राजनीति का शिकार रहे। जब उन्होंने क्रिकेट से संन्यास लिया तो बताया था कि किस तरह उनको अपना प्रदेश छोड़कर दूसरे प्रदेश जाना पड़ा। इसके बाद वो साल 2019 में वनडे वर्ल्ड कप टीम के नंबर चार के अहम दावेदारों में से एक थे, लेकिन आखिरी समय उनका नाम काटकर विजय शंकर को टीम में जगह दे दी गई थी। उस समय chief selector M K S Prasad हुआ करते थे। अंबाती की पहले से ही एम के एस प्रसाद से नहीं बैठती थी, इसलिए ऐसा माना जाता है कि एम के एस प्रसाद ने ये जानबूझकर किया। बाद में इस पर कई पूर्व क्रिकेटरों ने सवाल भी उठाए थे, लेकिन इसी के बाद अंबाती रायडू ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया और वो तब से सिर्फ आईपीएल ही खेल रहे थे। रायडू ने भारत के लिए भी वनडे क्रिकेट में अच्छा प्रदर्शन किया। देश के लिए 55 मैच खेलने वाले अंबाती रायडू ने 50 पारियों में सैंतालीस दशमलव शून्य छह की शानदार औसत से एक हजार छह सौ चौरानवे रन बनाए हैं। इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट उन्यासी दशमलव शून्य पाँच का रहा है। उन्होंने वनडे क्रिकेट में तीन शतक लगाए हैं। 124 रन उनका सबसे बड़ा स्कोर रहा है। इस दौरान उनके बल्ले से 10 अर्धशतक भी निकले हैं।